दोस्तों आज की कानी है सासुमा मैं आपको नमक नहीं दूंगी सलो दोस्तों कानी को सुरू करते हैं सपना अरे ओ सपना का है तूजरा नमक तो लाना जैसे ही सासुमा की अवाज सपना के कानों तक पौँसी जलती से सपना नमक की डिपिया उठा तेज कदम सलती सासु मा के कमरे में पौँस गई समस से उनकी सबजी मी नमक डाल वापस जाने ही लगी की सासु मा बोली अरे सपना बेटा तुझी इतनी बार का है की एक टिपे में जरासा नमक डाल कर दिया करता की जब भी मुझे जरुरत पड़े में खुद ही ले लूगी बार बार तुझी दवाज लगा कर बुलाना हुझे भी अच्छा नई लगता है लेकिन तू है की मेरी सुनती ही नई तपाक से सासु मा बोली लेकिन सपना बिना कोई जबाव दिये हलकी सी मुस्कान लिये सले गई इसले साथ सालों से उनकी इस आदत से बब बेखबर ना थी सपना पहले बुरा लगता था उसे की उसके बनाई मुई हर सबजी में सासु मा की सुई नमक पर आकर अटक जाती थी कई बार नराज की भी दिखाई सपना ने परन्तु जादा बोलना उसे तन नहीं समझा आकिर कारगर की बहुसों धरी यही अगर बेटी बोलने तो कोई दिक्कत नहीं होती परन्तु बहु की कोई भी बात बार बार करने पर कलस हो जाता है वो कलक का कारण अवस्य बन जाती है यही सोस सपना नी सूपर आना ही सीख लिया था अब विसारी सपना करे तो क्या करे साधी करवा कर इस गर में आने के बाद ही सुरजी और पती देवद्वार सक्त हिदायत ने दे दे गई थी के तुमारे सासुमा को प्लैण प्रैस्टर बढ़ने के सिखायत रहती है ये सले उनको कम से कम नमक देना है तमसे भी सारी पसे ही थी इदर हुआ उदर खाई वाले हालात चू प्यदा हो गय थी कम नमक डालती तो सासुमा का ये के डैलों के सदा खानों में सुनाई पड़ता की सपना सबची पेसे दो और स्वाधिष्ट की पर नमक कम होने की वज़स से रोटी खाने का मज़ा नहीं आया लेकिन फिर भी दवायां लेनी होती है तो पेट बरने के लिए खा लिया है खाना अगले बार नमक का जरा ध्यान रखियों एक दिन तो हद ही हो गई जब सपना ने सासुमा को खुस करने के लिए सबची का नमक धुड़ा तेज कर गया बस फिर क्या था बड़े मजे से रोटी का स्वाद लेती हुए सासुमा खाय जा रही थी और खाया भी और सामत कमलेन प्रेसर बढ़ गया सासुमा का अब सारा दोस जा पौशा सपना के उपर यो की सासुमा अपना दोस तो बताने से रही नाग जो कट जाने थी बस तब से थान सुखी थी सपना के अब साय जो मर्जी को जाएगो सासुमा की सिक्दी सुपडी बातों में नहीं आएगी उनकी डाट खाना मन्जूर था परन्तो उनको सारे रिक नुकसान पौशाना कते ही मन्जूर नहीं था आखिर कार कई ना कई उसके मन में अपनी सासुमा के लिए सौप्ड कॉनर भी था बले ही नमक के बाने ही सही सासुमा सपना से सिकायत तो करती पर इस सिकायत में भी उसे अपना पन लगता कभी सोसा नहीं था सपना ने की नमक उसके और उसकी सासुमा के बीस की बात सीत का एक मत पुण हिसा बन जायेगा और उसी के साथ बही सास बहु यही रोज सलता रहता था दोनों नमक के वाने कभी लड़ती कभी प्यार से रहती तो दोस्तों इस कानी से हमें यही सिकाते हैं कि अगर उपनों के सुरक्सा के लिए हमें थोड़ी बहुत डाट खानी पड़े तो कोई बात नहीं कुसी कुसी खा लेनी साहिए तो दोस्तों कानी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा अगर कानी अच्छी लगी तो लाइक करना सेर करना मेरे सेनल को सस्क्राइब करना धनियावाद दोस्तों